नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत दिल से स्वागत करता हूँ। तो आप सब लोग कैसे हैं मुझे जरूर कमेंट करना। तो आज मैं डिस्कशन करूँगा कुछ कंपनीज के बारे में, सॉरी कुछ नहीं, एक कंपनीज के बारे में जिसके ऊपर बहुत दिनों से कुछ दोस्तों ने कमेंट किए थे, सर इस कंपनी के ऊपर एक डिटेल्स वीडियो बना कर दीजिए, क्योंकि इस कंपनी एक दिन आ, मतलब मार्केट में राज करता था, तो आज इस कंपनी का ऐसे क्या हुआ जो कंपनी पूरा का पूरा बर्बाद हो गया और इस कंपनी को खरीदने के लिए बड़े-बड़े प्लेयर्स सामने आ रहा है। तो इस कंपनी के ऊपर अभी क्या किया जाए, अगर इस कंपनी को बड़े प्लेयर्स खरीद भी ले तो मेरा क्या हालत होगा अगर मैंने इस कंपनी के ऊपर निवेश करके रखे हैं तो। तो सब कुछ मैं डिस्कशन करूँगा इसी वीडियो के माध्यम से, तो प्लीज वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लेना, क्योंकि आपको daily basis stock market information, update, news सारे चीज इसी चैनल के माध्यम से मिलता रहेंगे। और हाँ, आप टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करना, जहाँ पे आपको बहुत सारे अपडेट मिलता रहेंगे। साथ ही साथ आप ट्रेड करके भी पैसा कमा सकते हैं। टेलीग्राम में जाकर एक बार चेकअप देखिए, मैं आपको काम करने के लिए नहीं कहूँगा, मैं आपको वॉच करने के लिए बोलूँगा। आप एक हफ्ते, दो हफ्ते, एक मंथ तक वॉच करिए, उसके बाद आपको लगे हाँ अभी काम करना चाहिए सर के कॉल में, तो आप काम कर सकते हैं। देखिए कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आप एज ए लर्निंग पर्पस में उसको यूज कर सकते हैं। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के डिटेल्स के बारे में। तो कंपनी का नाम क्या है? कंपनी का नाम है future retail. आप सभी जानते हैं future retail एक कितने बड़े ग्रुप है। इस ग्रुप का हालत लगातार लगातार बिगड़ते जा रहे हैं और इसी ग्रुप से जुड़े हुए कंपनीज है जिसका नाम है BIG BAZAAR. आप सभी जानते हैं BIG BAZAAR के बारे में। तो BIG BAZAAR एक बहुत पुराना रिटेल बिजनेस करने वाला कंपनी है। आज मान के चलिए रिलायंस, टाटा और साथ ही साथ आ, देखा जाए तो एवेन्यू सुपरमार्ट, ये इतने बड़े-बड़े प्लेयर्स मार्केट में आ चुके हैं, जिसके कारण आ, उसका बिजनेस स्ट्रेटेजीज के कारण आज future retail कंपनीज का हालत खराब हो गया। एक टाइम इस कंपनी राज करते थे और इस कंपनी इतना बड़ा था कि इस कंपनी बाकी सारे कंपनी को टक्कर देकर चल रहे थे। तो कंपनी स्टार्ट कब हुआ था आप ध्यान से देखेंगे, इस कंपनी स्टार्ट हुआ था 1987 से, तब से लेकर कंपनी स्टार्ट हुए थे। और कंपनी का यहाँ पे देख सकते हैं पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन है, फ्यूचर ग्रुप। तो फ्यूचर ग्रुप के ही एक दिग्गज कंपनी है जिसका नाम है future retail. तो future retail के बारे में आज डिस्कशन करूँगा, जो कंपनी आज तीन रुपये में चलने वाले कंपनी है। और इस कंपनी में पिछले हफ्ते में आपको दिखा था लगातार लगातार अपर सर्किट देखने को मिला था। इसके पीछे कारण भी आपके साथ मैं डिस्कशन कर चुका हूँ, तो वो कारण मैं यहाँ पे आपके साथ यहाँ पे नहीं, एक छोटा सा टॉपिक आपको दिखाऊंगा, उसके बाद बाकी डिटेल्स भी यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो इस कंपनी की भी कुछ सब्सिडरीज कंपनी है, मतलब future retails के भी कुछ सब्सिडरीज कंपनी है, उस कंपनी को आप देख सकते हैं, जैसे future retails L L L C है, साथ ही साथ यहाँ पे देखिए S H M E food brand private limited है। तो इस तरीके से कुछ कंपनीज है जो इसका ही सब्सिडरीज कंपनी है। तो, तो इस कंपनी में ऐसा क्या हुआ जिसके चलते हुए आज कंपनी तीन रुपये में आ चुके हैं। अगर इस कंपनी का मैक्सिमम चार्ट पर ओपन कर दूं तो एक टाइम इस कंपनी 600 रुपीज़ के आसपास चलने वाला कंपनी था, 600-700 रुपीज़ के आसपास चलने वाला कंपनी था। 2018 के बाद इस कंपनी के ऊपर मतलब लगातार लगातार बर्बादी स्टार्ट हुआ और धीरे धीरे करके कंपनी गिरते गिरते आज 98% क्रैश हो चुके हैं और कंपनी बैंकक्रप्ट भी हो चुके हैं। तो जिसके चलते हुए कंपनी अभी क्या करने वाला है, खुद का कंपनी को बेचने वाला है। कोई ना कोई बड़े प्लेयर्स इसको खरीदारी करेंगे। तो इसके ऊपर एक रिपोर्ट आया था, जो रिपोर्ट मैं आपके साथ डिस्कस किया था वीडियो में, जहाँ पे मैं बोला था अदानी, अंबानी और भी बड़े बड़े प्लेयर्स इस कंपनी के ऊपर निवेश करने के लिए, सॉरी निवेश नहीं, इस कंपनी को खरीदारी करने के लिए वो तैयार है। क्योंकि देखिए जितने सारे बैंक ने इसको लोन दिया, जितने सारे ट्रेडर्स ने इसको प्रोडक्ट खरीद प्रोडक्ट बेचा था, तो उसके लिए उसको भी तो पैसा चाहिए ना, तो वो पैसा कहाँ से मिलेगा, इस कंपनी तो बर्बाद हो गया। तो इसीलिए वो चाह रहे हैं कि अगर दूसरे कोई आदमी, दूसरे कोई कंपनी इसको खरीदारी कर ले तो उनमें से कुछ पैसा मिले तो ही मेरे लिए काफ़ी है। तो इसीलिए एक रिपोर्ट पब्लिश किया गया था। चलो सबसे पहले वो रिपोर्ट मैं आपको दिखा देता हूँ। वो रिपोर्ट आया था, आ, आप देख सकते हैं 49 कंपनीज यहाँ पे अप्लाई कर चुके हैं, जहाँ पे रिलायंस है, जहाँ पे डब्ल्यू एच स्मिथ है, अदानी है, साथ ही साथ और भी बहुत सारे कंपनीज है। कुल मिलाकर 49 कंपनी अप्लाई किए किए हैं इस कंपनी को खरीदारी करने के लिए। अगर इसमें से बड़े प्लेयर्स अगर उस कंपनी को खरीदारी कर ले तो बहुत सारे लोग यही सोच रहे हैं कि कंपनी रॉकेट बनेगा। तो देखिए कंपनी के ऊपर खरीदारी होगा, इसको सोचकर ही कंपनी अपर सर्किल लगाना स्टार्ट कर दिया। अगर रिलायंस खरीदारी कर ले, अगर अदानी कर ले, तो स्टॉक के ऊपर और भी तेजी जरूर दिखेगा। मगर मैं जरूर कहूँगा इस तरीके से चीज़ देखकर निवेश मत करिएगा, क्योंकि अगर मैं आपको एक एग्जांपल आलोक इंडस्ट्रीज के बारे में अगर ध्यान से देखेंगे तो इस कंपनी का हालत क्या हुआ था, जब रिलायंस ने इस कंपनी को खरीदारी कर किए थे तब इसका प्राइस था करीबन चार रुपीज़ के आसपास। उसमें देखिए उससे कंपनी कहाँ पर तक गया, पचास रुपीज़ के आसपास। उसके बाद देखिए लगातार लगातार गिरते गिरते फिर से वो कंपनी बीस रुपीज़ तक आ चुके हैं। तो यही हालत होता है जब कोई स्टॉक के ऊपर बड़े आदमी खरीदारी करते हैं तो आप सोच रहे थे वो कंपनी रॉकेट बनेगा, ऐसे बिल्कुल भी नहीं। वो कंपनी के ऊपर इसीलिए खरीदारी कर रहे हैं क्योंकि उस कंपनी का जो एसेट है उस एसेट को वो यूज़ कर पाए, उस एसेट से वो कुछ खुद का बिजनेस को बड़ा कर पाए। तो उनका ये अटेंशन नहीं है कि वो रिटेल फ्यूचर को और भी बड़ा बनाएगा, मतलब बड़ा बनाएगा, वो खुद का प्रोडक्ट बेचेंगे उसके मॉल में। आज अगर आपको जिस जगह पे BIG BAZAAR देखने को मिला है, अगर रिलायंस रिलायंस ने रिटेल फ्यूचर को, सॉरी मतलब रिटेल मतलब BIG BAZAAR को खरीदारी कर लेते हैं तो वहाँ पे आपको BIG BAZAAR नहीं दिखेगा, आपको रिलायंस के reliance retail दिखेगा। तो इस कंपनी के बारे में डिस्कशन ध्यान से आप देखना। मैं अभी आपको कंपनी का फाइनेंशियली ग्रोथ के बारे में बात करूंगा। तो फाइनेंशियली ग्रोथ क्या है, देखिए आपको देखकर हैरान हो जाएंगे। 140-45 करोड़ के आसपास इसका मार्केट कैप है। कंपनी का करंट प्राइस तो आपको सस्ते में दिखेगा, मगर पी रेशियो अवेलेबल नहीं है। इसका मतलब हाई वैल्यू पी ए, मतलब पी रेशियो जो है वो हाई वैल्यूएशन में है। Return of equity, return of capital employed negative में है।
जो बताते हैं कंपनी में कितना बड़ा नेगेटिव पॉइंट है। साथ ही साथ कर्जा देख लीजिए, तेरह हज़ार आठ सौ करोड़ के आसपास। जो कंपनी का कर्जा इतना बड़ा है तो क्या सही में उस कंपनी के ऊपर निवेश करना सही होगा? बिल्कुल भी नहीं, मेरे हिसाब से तो नहीं है। इनकम देखिए कितना, तीन हज़ार करोड़ के आसपास लॉसेस में। कंपनी में एक्सपेंस हो रहा है मगर कंपनी में इनकम नहीं हो रहा है, तो इसीलिए कंपनी लॉसेस में जा रहा है। साथ ही साथ कंपनी को तो कर्जा भी पे करना पड़ेगा, तो इसके चलते हुए कंपनी के ऊपर लॉसेस देखने को मिला है। अगर फ्री कैश फ्लो के बारे में बात करूँ तो कंपनी के हाथ में भी कैश नहीं है, नेगेटिव में है। ईपीएस के बारे में बात करूँ तो अर्निंग पर शेयर भी नेगेटिव में है। प्रोमोटर के पास होल्डिंग कितना है, 14%, जिनमें से 31% कंपनी खुद का शेयर को प्लेजिंग करके रखा, मतलब दूसरे के पास गिरवी रखकर पैसा उठा है। अगर कंपनी बेच गया, मतलब कंपनी किसी को दूसरों को बेचा गया तो उसका शेयर भी चला जाएगा, तो प्रोमोटर तो इस कंपनी से पूरा का पूरा खत्म हो जाएगा। तो रही बात, आप कहेंगे सर कंपनी का मार्केट कैप टू सेल्स बहुत अच्छा है, कंपनी को एक रुपये कमाने के लिए पॉइंट जीरो टू पैसा देना पड़ रहा है, बहुत सस्ते में है, क्या इसके लिए खरीदारी कर लूँ? बिल्कुल भी नहीं। कुछ पैरामीटर्स बता रहे हैं कंपनी में स्ट्रेंथ बहुत नेगेटिव है, कंपनी का रिटर्न ऑफ एसेट भी नेगेटिव में है। रही बात कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस के, ध्यान से इस चीज़ को देखना, मैं क्या आप बताना चाहूँगा। कंपनी का जो सेल्स, कंपनी का सेल्स का जो ग्रोथ है, आप इस ग्रोथ को जरूर देखिएगा। कंपनी सेल्स तो कर रहा है, आपको सेल्स दिखेगा 2020 में, 19 में, 18 में अच्छा खासा सेल्स हो रहा था, 20 करोड़ के आसपास, 18 करोड़ के आसपास। आज धीरे धीरे वो सेल्स कम हो गया, 6 करोड़ तक आ चुके हैं। कंपनी का सेल्स ग्रोथ जब पॉजिटिव में था 2016 में, 17 में, 18, 18 में, जब कंपनी बूम में था, उसके बाद 2018 के से लेकर आज तक कंपनी का सेल्स डाउन होता चला गया। रही बात कंपनी के एक्सपेंस का, तो कंपनी के एक्सपेंस के बारे में बात करूँ, कंपनी के एक्सपेंस देखिए लगातार लगातार इंक्रीज होता जा रहा है। कंपनी का मटेरियल कॉस्ट बढ़ते जा रहा है, साथ ही साथ मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट, देखिए इस कंपनी का मैन्युफैक्चरिंग कुछ कॉस्ट नहीं है, एम्प्लॉय कॉस्ट भी लगातार लगातार बढ़ते जा रहा है। पहले पाँच परसेंट था, आज नौ परसेंट हो चुके हैं। आदर्श कॉस्ट आप देखेंगे तो कितना, उन्नीस परसेंट से लेकर सत्रह परसेंट तक आदर्श कॉस्ट हो चुके हैं। तो ये सारे कॉस्ट जोड़कर कंपनी का जो इनकम हो रहा है उससे कंपनी का एक्सपेंस ज़्यादा हो जा रहा है। साथ ही साथ कंपनी का देखिए जो मैं चीज़ हमेशा देखता हूँ वो है ओपीएम। ओपीएम का परसेंटेज मतलब ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, इसका परसेंटेज इंक्रीज होना चाहिए था। अगर स्टेबल भी होता तो भी मान लेता, कंपनी के ओपीएम नेगेटिव में चलाया। तो इस बात को भी आपको याद रखना है, इस बात को भी आपको सोचना है, तभी आप इस तरीके से कंपनी से कुछ पैसा बना सकते हैं। तो रही बात कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस का, तो कंपनी तीन हज़ार चार हज़ार करोड़ का अभी लॉस कर रहा है। क्या सही में इसके लिए कंपनी के ऊपर निवेश करना चाहिए? तो देखिए कंपनी का C A G R percentage loss loss loss, और वो भी कितना, साठ परसेंट सत्तर परसेंट, एक साल में तो नब्बे परसेंट तक आसपास लॉसेस दे, दे दिया। तो जितने सारे दोस्तों ने हाई लेवल में खरीद के रखे थे तो उसका तो पूरा का पूरा पैसा ही साफ हो गया, उसका तो पूरा का पूरा फंड ही साफ हो गया। तो सोचिए, मैं बार बार इसलिए बोलता हूँ, किसी भी कंपनी के ऊपर आप निवेश कर रहे हैं तो उसके ऊपर बार बार उस कंपनी को बस डेटा चेक करिए, एक 2018 में जो लोग निवेश करके रखे थे तब इसका पैरामीटर अच्छा था, तब उन्होंने सोच के ये सोचकर निवेश किया कि मैं निवेश करने के बाद इस कंपनी को नहीं देखूंगा, मैं 10 साल के बाद देखूंगा, तो उसका तो पैसा ही बर्बाद हो गया, उसका तो सारे पैसा लॉसेस में चला गया। तो ये सोचना है। मैं बार-बार आपको बोलता हूँ, बहुत सारे लोग मुझे ये भी कमेंट किया, सर आपने बार-बार बहुत सारे स्टॉक के ऊपर वीडियो बनाते रहते हैं, बार-बार न्यूज़ दिखाते रहते हैं, क्यों दिखाते रहते हैं? देखिए इसीलिए मैं दिखाता रहता हूँ क्योंकि आपको पता चले एक्चुअली कंपनी के अंदर क्या सही में ठीक-ठाक चल रहा है। अगर सही में ठीक-ठाक चल रहा है तो बढ़िया है, अगर नहीं चल रहा है तो आपको एग्जिट करने का मौका दे दिया, दिया जा रहा है, तो उस मौके को फायदे के हिसाब से उठाइए। आपका लॉसेस होगा कम होगा, इतना बड़ा लॉसेस नहीं होगा। तो मैं बार-बार एग्जाम्पल देता हूँ, अगर आपके कोई गाड़ियाँ है, आपका कोई स्कूटर है, कोई भी बाइक्स है, कोई भी साइकिल भी है, तो उस हिसाब से सोचिए कि आपने उसका साइकिल को, गाड़ी को खरीदारी करने के बाद अगर आपने सोच लिया कि मैं इस कंपनी मतलब इस गाड़ी को कभी भी मेंटेनेंस नहीं करूंगा, कभी भी, अ, चेकअप नहीं कराऊंगा, मतलब चेकअप मतलब कोई मेडिकल चेकअप नहीं है, हम गाड़ी में कुछ प्रॉब्लम्स है कि नहीं आप मैकेनिक्स के द्वारा चेकअप करा सकते हैं। अगर नहीं कराएंगे, सर्विसेज नहीं कराएंगे, तो गाड़ी आज आपको शायद कुछ अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे, 5 साल 10 साल के बाद वो मतलब गाड़ी आपका, आ, भंगार वाले को भी बेचना पड़ जाएगा। तो कंपनी के ऊपर एक चीज और भी मैं बताऊंगा, शेयर कैपिटल। देखिए कंपनी के पास जो प्रमोटर के पास जो शेयर कैपिटल है और उसके साथ रिजर्व भी देखिए नेगेटिव है, जिसके हिसाब से कंपनी खुद का बोरिंग मतलब कर्जा भी मिटा नहीं सकता। और बर-, बोरिंग के बारे में बात करूं तो कंपनी दो तरीके से कर्जा लेकर रखा और बुरी तरीके से फंस चुके हैं कंपनी, शॉर्ट टर्म कर्जा लॉन्ग टर्म दोनों को लेकर। और रही बात कंपनी के अदर्स लाइबिलिटी का, तो लाइबिलिटी भी कंपनी के ऊपर बहुत बड़ा बन चुका है, वो है ट्रेड पेबल। मैं पहले ही बोल चुका हूँ इस कंपनी के ऊपर जो 39 कंपनीज ने अप्लाई किए हैं कि इस कंपनी को शेयर खरीदारी मतलब कंपनी को खरीदारी करेंगे, करेंगे तो उसके हिसाब से ट्रेडर्स पेबल मतलब जो लोग ट्रेड कर चुके हैं, जो लोग इसको प्रोडक्ट बेचे हैं, रॉ मटेरियल्स बेचे हैं, तो उसको भी पैसा देना बाकी है। तो उनमें से कितना 3000 करोड़ वो अभी भी ड्यूज है। तो ये बात भी आपको याद रखना है। रही बात कंपनी के कैश फ्लो का, कैश फ्लो आपको नेगेटिव दिखेगा। और रही बात कंपनी के इन्वेस्टर के, तो इन्वेस्टर के आपको डेटा दिखा दूं तो प्रोमोटर के बाद एफ I S और डी एस ने तो होल्डिंग नहीं रखा और पब्लिक के पास धम, जो, मतलब धमाका होल्डिंग है, जो पहले 23% के आसपास था, आज वो 76% के आसपास है। तो ये था कंपनी का पूरा डिटेल्स। तो आपका क्या राय है प्लीज़ मुझे कमेंट करना। आपके पास क्या इस कंपनी का होल्डिंग है तो मुझे प्लीज़ कमेंट करना। मेरे पास इस कंपनी का कोई भी हिस्सेदारी नहीं है, पहले मैं आपको डिस्क्लेमर जरूर दे दूं क्योंकि इस कंपनी के ऊपर मेरा कोई भी हिस्सेदारी नहीं है। तो इस तरीके से इन्फॉर्मेशन पाने के लिए, डिटेल्स वीडियो जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।